हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है JRF अड्डा चैनल पे। मैं हूं डॉक्टर प्रियंका गोदारा, आपकी educator for CSIR NET life sciences. So guys, CSIR NET का कंप्लीट कोर्स अभी शुरू होने जा रहा है JRF अड्डा की ऐप पे। फर्स्ट ऑफ जनवरी से ये नया बैच शुरू हो रहा है। सो, इसके अंदर अगर अभी आप एनरोल करवाते हैं तो आपको मिल जाएगा एक कोर्स एक ऑफर प्राइस पे जो है thirteen thousand nine hundred and ninety nine, और इसके लिए आपको मिल जाएगी ट्वेल्व मंथ्स की वैलिडिटी। सो गाइज, यहाँ पे ए बी सी तीनों पार्ट जो हैं आपके कोर्स के वो कम्प्लीटली कवर करवाए जाते हैं। सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के द्वारा आपकी क्लासेस होती हैं जो कि पूरी तरह से स्ट्रैटेजिकली प्लान्ड है आपके कोर्स के अकॉर्डिंग। इसके अलावा आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिल जाएंगे और साथ में आप डाउट सेशंस के अंदर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें तो JRF अड्डा की वेबसाइट पे जाएं, वहाँ से JRF अड्डा की ऐप को डाउनलोड करें। ऐप डाउनलोड करने के बाद में आपको सिलेक्ट करना है यहाँ अपना स्टडी ग्रुप, ओके, जो कि CSIR NET है, और यहाँ पे अपना कोर्स सिलेक्ट करके यहाँ पे आप अपना एनरोलमेंट करवा सकते हैं और हमें ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस, जैसे कि आपका एग्ज़ाम बिल्कुल नज़दीक आ चुका है और कुछ ही दिन इसके अंदर बचे हुए हैं। सो बच्चों को काफ़ी सारी चीज़ों का डाउट है। ऑल दो सबकी तैयारी बहुत अच्छी है, सबने पाँच सात महीने अच्छी तरह से लग करके प्रिपरेशन करी होगी। सो, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अल्टीमेटली उस मेहनत के साथ में वो तीन घंटे में आप क्या करोगे ये चीज़ भी बहुत मैटर करके जाएगी आपके सिलेक्शन के अंदर। सो, आपका क्या माइंडसेट होना चाहिए, किस तरह से आप क्वेश्चंस को अटेंड करें, कौन-कौन से क्वेश्चंस को आपको लेना चाहिए और क्या आपका जो प्लानिंग है, एक स्ट्रैटेजी होना चाहिए। आपको पहले से बना के जाना है कि मुझे कितने क्वेश्चंस करने हैं, किस तरह से करने हैं, ओके, और ये सारी जो चीज़ें हैं आपको पहले से थोड़ा सा प्री प्लान करके जाना है। सो, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं नोट कराना चाहूँगी अपनी एक्सपीरियंस और अपनी नॉलेज से आप लोगों को, ठीक है, जो कि आपको ध्यान रखने चाहिए जिससे कि आप Negative Marking से बच सकते हैं। सो, सबसे पहली चीज़ जो है वो है आप लोगों का कॉन्फिडेंस, ठीक है। कॉन्फिडेंस के साथ आपको एग्जामिनेशन हॉल में जाना है, अपना जो माइंडसेट है वो पॉजिटिव रखना है। पॉजिटिव माइंडसेट बहुत ज़रूरी है, ओके, और बिल्कुल काम होके आपको जाना है, ऑलराइट। सो बिल्कुल भी आपको टेंशन, स्ट्रेस्ड बिल्कुल भी नहीं रहना है, एकदम पॉजिटिव माइंडसेट के साथ में एग्जामिनेशन हॉल में जाना है। अपने आप को काम रखें, ओके, इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा कि आपका जो एग्ज़ाम शुरू होगा, जो आप क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, बिल्कुल अलर्ट रहना है, ओके, बिल्कुल अलर्ट रहना है, उस टाइम पे लॉस्ट नहीं रहना है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये ध्यान में रखनी है कि आपका माइंडसेट जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जा रहे हो तब क्या होना चाहिए।
और जो दूसरी चीज़ है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो है जब आप अपना क्वेश्चन पेपर देखें तो फर्स्ट राउंड के अंदर सिर्फ वही वाले क्वेश्चंस आपको करने हैं जिनके अंदर आप श्योर हैं, आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि ये वाले क्वेश्चंस मेरे बिल्कुल सही हैं। और जितने क्वेश्चंस आप श्योरली सही करते जा रहे हैं उनका एक काउंट रखें। Okay, now it is very very important. Hundred percent sure का मतलब ये है कि आपने वो क्वेश्चन बहुत अच्छी तरह से पढ़ा है, ठीक है। जो एक तीसरा पॉइंट है बच्चे जिसका ध्यान नहीं रख पाते हैं, और वो है read your question carefully. Read your question carefully, carefully पढ़ें और दो बार पढ़ें, ठीक है। उसको अच्छी तरह से लैंग्वेज को पढ़ें, क्योंकि बच्चे जनरली पढ़ने में ही गलती कर देते हैं। उस क्वेश्चन में पूछा कुछ और होता है और आधी चीज़ें हम अपने अजम्पशन पे चलते हैं कि अरे इस तरह का क्वेश्चंस तो मैंने ऑलरेडी किए हुए हैं तो शायद ये भी वही क्वेश्चन होगा। ओके, और अपने अजम्पशन से कुछ कुछ चीज़ें उसमें ऐड करके आधा अधूरा क्वेश्चन पढ़ के और उसको जो है आंसर टिक कर देते हैं। सो ये सबसे बड़ी गलती है जो बच्चे करते हैं और जो कि Negative Marking करवा के जाती है। सो अपने क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से पढ़ना है, दो बार पढ़ना है, ठीक है। और उस तरह के क्वेश्चंस को पढ़ें जो आप आराम से इजीली फर्स्ट राउंड के अंदर सॉल्व कर पा रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि इस तरह के क्वेश्चंस करने भी, क्योंकि आपके पास चॉइसेस काफ़ी हैं, तो जब चॉइसेस होती हैं तो आप कुछ क्वेश्चंस को छोड़ भी सकते हैं, ओके। और अगर लगातार दो चार क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं कि जो आपको नहीं आ रहे हैं, आपको समझ ही नहीं आ रहा है कि ये यूनिट तो मैंने की है, ये यूनिट तो मैंने पढ़ी है, लेकिन ये बिल्कुल ही अलग टाइप का कुछ क्वेश्चन आ रहा है, सो उस टाइम पे भी अपने आप को काम रखिए, because आगे भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और हो सकता है कि अगर आपको वो क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहा है तो वो और भी बच्चों को डिफिकल्ट लगेगा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको वो क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, आपकी करी हुई यूनिट में से भी इस तरह का अगर कोई क्वेश्चन आ गया है, सो डेफिनेटली और आएंगे कुछ ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जो आपने जो यूनिट्स प्रिपेयर करी हैं उन्हीं यूनिट से आएंगे, बट वो आपको हो सकता है समझ में पूरी तरह से ना आ पाए कि इसमें एग्जैक्टली करना क्या है। ओके, सो उससे बिल्कुल नहीं घबराना है, उस क्वेश्चन को एक बार छोड़ दीजिए और आप नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चले जाइए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस तरह के क्वेश्चंस को देख करके बच्चे घबरा जाते हैं, जिससे कि आगे का पेपर बिगड़ जाता है। सो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। ओके, आपने अच्छी प्रिपरेशन कर रखी है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, सारे क्वेश्चंस को देखिए, अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है एक सेकेंड भी। ओके, सो क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। ओके, फोर्थ चीज़, ध्यान से पढ़ने से मेरा मतलब ये भी है कि क्वेश्चंस के अंदर पूछा जाता है कि एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, लास्ट में उसमें लिख देंगे which of the following statement is not true. अब हम नॉट को पढ़ेंगे नहीं और सिर्फ जो है वो क्वेश्चन को आधा अधूरा पढ़ के और उसमें से नीचे जो सही लग रहा है वो, क्योंकि ट्रू तो तीन ऑप्शन है उसके अंदर, सो जो भी आपको एक सही लगा उसको टिक करके और आगे चले गए। सो ये चीज़ नहीं करनी है। Read your question carefully again, इस पॉइंट में भी यही है, क्वेश्चन में आता है नॉट, ठीक है ना, या फिर नॉट ट्रू, नॉट ट्रू पूछते हैं कई बार। कई बार लिखा होता है कि which of the following is correct, ठीक है, बड़ा बड़ा लिखा होता है लास्ट के अंदर नॉट करेक्ट। सो उन पर्टिकुलर इंडिकेशंस को ध्यान से पढ़ना है। ये जो है ये सब बच्चों के साथ में होता है, ध्यान से नहीं पढ़ना बहुत बड़ा रीज़न है Negative Marking का। अगर आप जो क्वेश्चन अटेंड कर रहे हो उसके लिए श्योर हो, उसको आपने अच्छे से पढ़ के फिर उसको जो है सॉल्व करना है, अलर्ट रहना है, अपने माइंड की जो बत्ती जिसको कहते हैं उसको हर टाइम जला के रखना है। ओके, इसके अलावा जो बच्चों से मिस्टेक होती है वो होती है जिसकी जो पर्टिकुलर यूनिट आपकी बहुत फेवरेट है, जो आपने मतलब आप चाहे सपने में भी आपको कुछ पूछा जाए तो उसका आंसर आपको पता है, इस तरह की भी कुछ यूनिट्स होंगी, ठीक है। जैसे मेरे स्टूडेंट्स की जनरली इकोलॉजी, इवोल्यूशन, इस तरह के जो कुछ टॉपिक्स हैं वो काफ़ी फेवरेट होते हैं कि उनसे कुछ भी पूछा जाए तो उन्हें पता है। सो नाउ इस तरह की अगर टॉपिक का कोई क्वेश्चन आता है तो बच्चे क्या हो जाते हैं, ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, और ओवर कॉन्फिडेंट होके वो क्वेश्चन का पहले दो लाइनें पढ़ेंगे, अरे ये तो मुझे पता है, ये तो इतनी बार पढ़ा है, और उसके अंदर कुछ ना कुछ क्वेश्चन का जो एक आंसर है वो टिक कर देंगे, आगे बढ़ जाएंगे। घर आके जब आप पेपर देखते हो तो आपको इतना ज़्यादा रिग्रेट होता है, इतना गिल्ट होता है कि इस क्वेश्चन में ये नहीं पूछा था, ये पूछा था। Okay, so again read your questions carefully. The key to this thing is negative marking avoid करने की जो की सबसे पहली है वो read your questions carefully. Okay, over confident होके ओवर एक्साइटमेंट के अंदर Negative Marking आप करवा के जा सकते हैं। सो ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ें, काम रहना है, अलर्ट रहना है, ये दो चीज़ों का आप सबसे ज़्यादा ध्यान रखेंगे। ओके, नाउ मैंने आपको बोला कि फर्स्ट राउंड में आपको सिर्फ वो क्वेश्चन करने हैं जिनके लिए आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं। ओके, अगर आपने पूरे पेपर के को देख लिया है एक बार अच्छी तरह से और उसमें से जिनके लिए आप श्योर थे वो क्वेश्चंस आपने कर लिए हैं। सो, इसके बाद में अब आपको देखना है कि आपने ऑलमोस्ट कितने मार्क्स का ओवरऑल पेपर अटेम्प्ट अभी तक कर लिया है। ओके, आपका जो टारगेट है जेआरएफ के लिए वो रहेगा 120 प्लस। ओके, सो अगर आपका जो पेपर आपने सॉल्व किया है वो ऑलमोस्ट इसी के अराउंड आ रहा है या फिर हंड्रेड के आसपास आ रहा है, ठीक है, तो उस केस में अब ज़रूरी है कि आपको कुछ और क्वेश्चंस भी लेने पड़ेंगे, कुछ और क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, वरना इसके ऊपर तो आपको डेफिनेटली जेआरएफ नहीं मिलने वाला। सो, उस वाले केस के अंदर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आप अपना जो है थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। यहाँ पे आपको रिस्क लेना है। इससे पहले let me be very clear, अगर आप किसी क्वेश्चन के लिए श्योर नहीं हैं, अगर आपको लग रहा है कि ये चार में से दो को, कोई ऑप्शंस हैं जो कि मुझे दोनों सही लग रहे हैं, इनमें से कोई सा एक हो सकता है, सो वो वाला रिस्क पहले राउंड में बिल्कुल भी नहीं लेना है। Okay, be very careful, let me be very precise. First round में कोई रिस्क नहीं लेना है। फर्स्ट राउंड में सिर्फ वो क्वेश्चन करेंगे जिनके लिए आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं, और कुछ क्वेश्चन जिनके अंदर आप डाउटफुल हैं, आपको आता है बट आप डाउटफुल हैं, उनको भी एक बार के लिए छोड़ दीजिए। हो सकता है आप थोड़ी देर बाद जब दोबारा उस क्वेश्चन के ऊपर आएंगे तो हो सकता है तब तक आपको अच्छी तरह से वो चीज़ याद आ जाए और आप ज़्यादा बेटर एक अप्रोच के साथ पे उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएँ। ओके, सो जो रिस्क लेने वाली चीज़ है और जो अनश्योर वाले कुछ क्वेश्चंस हैं उनको आप इस फर्स्ट राउंड कंप्लीट करने के बाद में उसके ऊपर जाएंगे। नाउ अगर इतने सारे क्वेश्चंस हैं और मैं आपसे कह रही हूँ एक राउंड करके आपको दोबारा भी उसको देखना है, सो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट है और इसके लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आपने पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की हो, जिससे कि आपको थोड़ा बहुत एक टाइम सेट करने का आइडिया हो जाएगा। ओके, सो जो रिस्क लेना है आपको वो इसके बाद में लेना है। अगर आपको 120 प्लस स्कोर करना है तो आप मान के चलिए कि आप एटलीस्ट 140 मार्क्स तक का क्वेश्चन पेपर जो है सॉल्व करेंगे, तब हो सकता है इतना स्कोर आपका बैठेगा, 140 या फिर 150 तक। बट अगर यही आपका स्कोर इतना ही आ रहा है तो उस केस में आप कुछ और क्वेश्चंस करिए। ओके, क्योंकि आप जितने भी क्वेश्चंस करते हैं, आप जिनके लिए चाहे श्योर भी हैं, बट बहुत एक नेचुरल सी चीज़ है कि काफ़ी सारे आपके जो क्वेश्चंस हैं वो नेगेटिव में चले ही जाते हैं। सो, उस केस के अंदर आपको थोड़ा बहुत जो है एक्स्ट्रा मार्क्स लेके चलना पड़ेगा, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपको लेके चलना चाहिए ताकि अगर कुछ एक दो नेगेटिव हो भी जाए तो अल्टीमेटली आपका जो स्कोर है वो रिक्वायर्ड स्कोर तक आपका पहुंच सके। ओके, तो उस केस में आपको फिर रिस्क लेना है थोड़ा बहुत, और रिस्क भी उन पे लें जिनमें आप सिर्फ दो ऑप्शंस में कंफ्यूज थे पहले कि या तो ये है या फिर ये है। ओके, ये एक तरह से एक आप क्या कह सकते हो कि जो अपन कॉइन टॉस करते हैं वो वाली चीज़ है कि हो सकता है आपका सही हो जाए और हो सकता है आपका सही ना भी हो। ओके, सो उसी केस में आपको रिस्क लेना है अगर आपको थोड़े बहुत मार्क्स कम पड़ रहे हैं और, और उसके अंदर आपको एड ऑन चाहिए तो उस वाले केस में आप कुछ क्वेश्चंस के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बट उसके पहले अगर आप सीरियसली एग्जाम दे रहे हैं तो आपको जो है अजम्पशंस पे नहीं चलना है कि यार हो सकता है हो जाएगा, ठीक है, शुरू में आपने कर दिया कि आ, मुझे लग रहा है कि शायद यही हो जाना चाहिए, बट जब लास्ट में वो एक एक दो दो नंबर से बच्चों का सिलेक्शन रह जाता है, उस टाइम बहुत रिग्रेट होता है कि यार ये एक नेगेटिव मार्क मेरा उस डिसीजन की वजह से कट गया था, अगर मैं वो एक नहीं करता या नहीं करती तो शायद वो एक मार्क मेरा नहीं कटता और मेरा सिलेक्शन इसमें हो जाता। ओके, सो उस तरह के रिग्रेट से बचने के लिए आपको बहुत कैलकुलेटिव वे के अंदर अपना क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करना है और बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस को करना है। ओके, ध्यान रखना है कितने क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट कर लिए हैं, कितने मार्क्स का ऑलमोस्ट आपने क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर लिया है। नाउ इतना डिफ़िकल्ट आपके लिए नहीं है ये पेपर बिकॉज आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर मैं बात करूँ सी सेक्शन के अंदर आपको 75 क्वेश्चंस दिए गए हैं जिसमें से सिर्फ 25 ही कर रहे हैं। ओके, और 75 क्वेश्चंस जो हैं वो सारे के सारे 4 मार्क्स के क्वेश्चन हैं। सो 25 अगर आप पूरे सही कर देते हो तो यहीं पे आपको 100 मार्क्स मिल जाएंगे। सो, आपके पास ऑप्शंस बहुत हैं। अगर आपने 9-10 यूनिट्स भी पढ़ी हैं तो भी बहुत सफिशिएंट है, आराम से आप पूरे पेपर के अंदर इतना तो स्कोर आप कर पाएंगे कि आपका जेआरएफ आराम से क्लियर हो जाएगा। सो, कुछ चीज़ें हैं, अगर आप थोड़े से अटेंटिव रहेंगे, चीज़ों का ध्यान रखेंगे, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है, थोड़ा सीरियस होके और एक अच्छे माइंडसेट के साथ में क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है लास्ट में आपको क्या करना है, क्रॉस चेक एक बार करना है, ठीक है, पूरे पेपर को क्रॉस चेक करना है और उसके लिए आप पंद्रह एक मिनट कम से कम अपने पास बचा के रखें, ठीक है। लास्ट में फिफ्टीन मिनट्स इन हैंड होने चाहिए आपके पास में, ताकि आप एक बार दोबारा सभी क्वेश्चंस के ऊपर नज़र डाल सकें। Okay, now I totally understand this कि तीन घंटे के टाइम में सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो ये है कि सारे क्वेश्चंस आप देख पाओ। ओके, बिकॉज बहुत सारे बच्चे इंटेलिजेंट हैं, उनका नॉलेज पूरा है, उनको उन्होंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन की है, बट वो ए बी और सी सेक्शन पे पहुंचते पहुंचते जो है लास्ट की सी सेक्शन के पंद्रह बीस तीस क्वेश्चन वो देख ही नहीं पा रहे हैं। सो, इस तरह का भी सिचुएशन होती है। सो, वो चीज़ आपके साथ ना हो, उस अकॉर्डिंग टाइम मैनेजमेंट करें। जो यूनिट्स आपने नहीं पढ़ी हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन, वो जब हम क्वेश्चन को देखेंगे, देखते ही हमें समझ में आ ही जाता है कि ये यूनिट मैंने नहीं करी। सो, उसको बिल्कुल पढ़ने में एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करना है, उन क्वेश्चन को एज सच स्किप कर दीजिए, ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चले जाइए। जिन क्वेश्चंस के ऊपर डाउट है कहीं ना कहीं, जो मैंने आपको बोला कि अगर लास्ट में रिस्क लेने वाली सिचुएशन आए तो ढूंढना ना पड़े, उसके लिए कहीं ना कहीं उन क्वेश्चन नंबर्स को कहीं में नोट कर लें, ताकि आप दोबारा जब देखने के लिए जाएं तो वो क्वेश्चन आपको फटाफट से मिल जाए और आपका टाइम कम वेस्ट हो। तो आपको वो सारी चीज़ें लगानी है कि कम से कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पढ़ने हैं। सारे क्वेश्चंस पढ़ना ही इस जो पेपर है इसकी सबसे मेन बात वही है। सी सेक्शन में मैं अगर शुरू के तीस क्वेश्चन में स्ट्रगल करती रह गई कि इनमें से ही मुझे पच्चीस करने हैं, और घर जाके बाद में मुझे देखा मैंने पेपर जब, तब पता लगा कि लास्ट के जो पंद्रह बीस क्वेश्चन है वो उतने ईजी थे कि उनके अंदर सिर्फ जो है दो दो सेकंड का टाइम लग रहा था, बस आपको सिर्फ टिक करना था और नेक्स्ट, टिक करना था और नेक्स्ट। सो उस तरह की चीज़ें आपकी ना छूट जाए उसके लिए ज़रूरी है कि आप बहुत लेंथी क्वेश्चन है, अगर ज़्यादा टाइम टेकिंग क्वेश्चन है उसको छोड़ दीजिए, अनश्योर क्वेश्चन है उसको एक बार छोड़ दीजिए। सो Negative Marking अवॉइड करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप शुरू में बिल्कुल रिस्क ना लें, एक राउंड फटाफट पूरे के पूरे पेपर को आप देख लें, हो सकता है आपको रिस्क लेने की ज़रूरत ही ना पड़े। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो है आपको क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से पढ़ना है, ओवर एक्साइट बिल्कुल नहीं होना है किसी भी क्वेश्चन को देख करके, ठीक है। अपने आप को काम रखना है और अलर्ट रहना है। सो अगर आपने ये कर लिया तो आपका Negative Marking डेफिनेटली कम होगा, Negative Marking कम होगा तो आपका स्कोर पूरा हो पाएगा। ओके गाइस, सो ये आपका माइंडसेट होना चाहिए एग्जामिनेशन हॉल में ताकि आप Negative Marking को अवॉइड कर सकें। आई होप आप लोग को थोड़ा बहुत कुछ हेल्प मिली होगी इससे, कुछ चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। So all the best for your exam. और अगर आप हमारे साथ CSIR NET का कंप्लीट कोर्स करना चाहें तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारा नया बैच अभी शुरू होने जा रहा है फर्स्ट ऑफ जनवरी से। यहाँ पे अभी रजिस्ट्रेशन करवाने पे आपको मिल जाएगा एक ऑफर प्राइस पे जो कि है thirteen thousand nine hundred and ninety nine, और ये आपको मिल जाएगा वैलिडिटी फॉर ट्वेल्व मंथ्स। और आपको JRF अड्डा की वेबसाइट पे जाके JRF अड्डा की ऐप को डाउनलोड करना है, वहाँ जाके आप अपना एनरोलमेंट करवा सकते हैं। So all the best for your exam guys.